हेलो गाइज, नमस्कार, welcome है आप सबका फिर से हमारे इस Organic green garden channel पर और आप बने हैं मेरे साथ यूट्यूब चैनल पर। साथ में उम्मीद रखता हूं कि आप भी स्वस्थ होंगे, हेल्दी होंगे। अभी आप देख सकते हैं हमने एक rose plant लगाई थी जो कि नर्सरी से एक हम परचेज करके ले लेके आए थे, जिन्हें बटन रोज़ भी कहते हैं। अभी आप देख सकते हैं ये बिल्कुल सक्सेसफुली हो चुकी है, कई जगह से इसकी सूट्स निकल रही है, मतलब कि ये अब लग चुकी है। तो कई बार हमारे यही होती है कि जब हम नर्सरी से किसी गुलाब को परचेज करके लेके आते हैं और जब हम घर पे इसे लगाते हैं किसी गमले पे या फिर नर्सरी ग्रो बैग पे जब हम इसे लगाते हैं तो सम टाइम ग्रो कर जाते हैं, सम टाइम नहीं भी करते हैं। तो इसकी क्या रीज़न हो सकती है? क्या होता है कि जब हम उसे नर्सरी से जब हम गुलाब को लेके आते हैं तो उसके ऊपर में एक फूल भी लगी होती है, कलियाँ भी लगी होती है और वो जो नर्सरी से हम लेके आते हैं बहुत ही कम रूट उस पर होती है और इस प्लांट के ऊपर दो चार फूल भी होती है बहुत खूबसूरत, जिन्हें देख के हमें बहुत ही खूबसूरत लगती है और उन पौधे को हम परचेज करके घर में लेके आ जाते हैं। फिर उसे हम उसी तरह लगा देते हैं, जिससे किसी समटाइम कभी पौधे ग्रो कर जाते हैं या फिर कभी ग्रो भी नहीं कर पाते हैं। तो अक्सर हमारे व्यूवर्स की, हमारे फॉलोअर्स की यही शिकायत होती कि जो हम नर्सरी से गुलाब लेके आते हैं वो जल्दी लगती क्यों नहीं है। तो अभी आपके सामने रिजल्ट देख सकते हैं। आपको करनी यही है, इसकी तो अलग हमने वीडियो बनाई है कि किस तरह से आप नर्सरी से जो गुलाब लेकर आते हैं उसे किस तरह से बनाया जाए, अलग-अलग वीडियो हमने बनाई है। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखी है तो इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मैं उसकी लिंक में डाल दूंगा, बट अभी आप शॉर्ट्स में समझ सकते हैं कि किस तरह से लगाया जाए। जब हम गमले पे उसे लगाते हैं, जब नर्सरी से लेके आते हैं तो उस पर दो चार फूल भी होते हैं और हम उसी तरह उसे लगा देते हैं। बट आपको इस तरह से नहीं करनी होगी, ऊपर की कलियां आपको कट करनी होगी, मतलब उसके उसके ऊपर जो फूल होती है उसे आपको कट करके बाहर करनी होगी, कुछ इस तरह से। अभी आप देख सकते हैं यहाँ भी हमारी कलियाँ लगी हुई थी ऊपर में, एक यहाँ कली थी और एक इधर भी कली लगी हुई थी जो देखने में बहुत ही खूबसूरत लग रही थी। बट हमें कटने के, उसे कट करने का मन नहीं कर रहा था। बट अगर आप चाहते हैं हमारे गुलाब की कट जो हम परचेज करके लेके आए हैं और हमारे घर में वो लग जाए, मतलब बिल्कुल सक्सेसफुली लग जाए, तो आपको वो गुलाब के ऊपर में जो फूल होती है उसे आपको कट करने होंगे। और अगर ज़्यादा ब्रांचेस है गुलाब के ऊपर, बड़ी-बड़ी ब्रांचेस है, तो उसे भी आपको कट करनी होगी, बिल्कुल शॉर्ट कर देनी होगी, जिस तरह से हमने की। अभी आप देख सकते हैं सभी जगह से हमने ऊपर की जो ब्रांचेस थे सब जगह से हमने कट कर दिए, एक इधर इधर उधर, यहाँ भी आप देख सकते हैं, मतलब पूरी शॉर्ट हमने पौधे को कर दी, क्योंकि इसकी रूट भी बहुत कम होती है। अगर उसी तरह लंबे ब्रांचेस हम मिट्टी पे लगा देंगे तो वो जो रूट होती है बहुत ही छोटी होती है, जिसे जहाँ से हम निकाल के लेके आते हैं वहाँ तो वो फिक्स होती है बहुत पहले से, जिससे रूट से वो अपना आ, जो एनर्जी है वो लेते ही रहते हैं। बट जब हम उसे किसी एक स्थान से दूसरे जगह पे उखाड़ के लेके आते हैं और फिर उतनी ही बड़ी ब्रांचेस अगर लगा दिया जाए तो वो पौधे जल्दी लगते नहीं हैं, कभी लग जाते हैं कभी मर भी जाते हैं। तो सक्सेसफुली करने के लिए आपको बिल्कुल शॉर्ट करनी होगी, कुछ इस तरह से आपको कट कर देनी हो ऊपर से, then तभी आप अपने गमले पे उसे शिफ्ट करेंगे। आप अगर ये प्रोसेस अपनाते हैं तो यकीन मानिए दस दिन के अंदर वो गुलाब आपकी सक्सेसफुली हो जाएगी कुछ इस तरह से। अभी आप देख सकते हैं सब जगह से नई सूट्स निकल रही है, एक यहाँ सूट है और एक इधर से भी सूट है और कई सारे सूट अभी निकल रहे हैं फ्यूचर पे। तो बहुत ही जल्दी ये जितनी सारी ब्रांचेस है उस ब्रांच के ऊपर फूल ही फूल लगेंगे और कलियाँ ही कलियाँ लगेंगे, मतलब वो गुलाब हमारे घर में सक्सेसफुली हो जाएगी। बट आ, आप ये प्रोसेस अपनाते हैं तभी। उसी तरह गुलाब जो बड़े होते हैं, अगर आप उसी तरह फूलों पर जो फूल लगी होती है उसी तरह अगर लगा देंगे तो सम टाइम ग्रो करेंगे या फिर सम टाइम मर भी सकते हैं। तो इसलिए आप ये प्रोसेस अपनाएँ, क्योंकि हमने ये मेथड्स यूज भी की है और काफ़ी गुलाब को हमने सक्सेसफुली की है और कितनी सारी हमने वीडियो गुलाब के ऊपर बनाई है। तो अभी आप देख सकते हैं यही सारी रीज़न होती है जो हम नर्सरी से गुलाब लेके आते हैं उसे लगाते हैं तो जल्दी लगती नहीं है, हम उसी तरह छोड़ देते हैं। तो ये लापरवाही थोड़ी सी आपको मैनेज करनी होगी, तभी आप गुलाब के पौधे को अच्छी केयर कर पाएंगे और आपकी गुलाब जो है लग पाएगी। ओके फ्रेंड्स, I hopefully कि आप ये वीडियो समझ पाए होंगे। मैं जो समझाने की कोशिश की हूँ आप आ, समझ गए होंगे। तो चलिए ओके, गुड बाय, फिर मिलते किसी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए good bye and see you.